Wish you all a hearty congratulations on our Independence Day. आज़ादी के पहले देशभक्ति की मायने कुछ हुआ करते थे और आज़ादी के बाद आज देशभक्ति के मायने और ही कुछ हुआ करते हैं। मैं ये मानता हूँ कि राष्ट्रगीत के लिए सिर्फ खड़े हो जाने से या वंदे मातरम या भारत माता की जय बोल के नारा लगाने से देशभक्ति नहीं होता है, या साल में दो बार हाथ में तिरंगा ले लेने से देशभक्ति नहीं होता है। अगर वही देशभक्ति होता तो मैं आपको पूछना चाहता हूं कि फुटपाथ में रहने वाले वो बच्चा या पेड़ की छाव में नंगे पाँव में वो बच्चा जब तिरंगा बेचते हैं तब उसे भी आप देशभक्ति कहेंगे? ये उसके देशभक्ति नहीं, उसकी पेट की भूख है जो उसे ऐसा करने में मजबूर करते हैं। आज हम सिनेमा हॉल में, क्रिकेट के मैदान में राष्ट्रगीत सुनाता है, क्या यही देशभक्ति है? नहीं, राष्ट्रवाद से भी ऊपर उठकर जो भावना मन में आते हैं वही देशभक्ति है। अपनी परिवार, अपनी समाज और अपनी देश के लिए समर्पण का भाव मन में आने के नाम है देशभक्ति। और ये भी कहा जा सकता है कि राष्ट्र निर्माण की पहला सीढ़ी जो है वही है देशभक्ति। ऑन द अदर हैंड, देशद्रोही के जीवन में आने वाला हर तूफान की नाम है देशभक्ति, ताकि एक देशद्रोही भी समझ सके कि अगर तू दरिंदा है तो ये शमशान तेरे लिए है, और अगर तू परिंदा है तो ये आसमान तेरे लिए है। हमारा ये देश विभिन्न वर्ग से बना हुआ है। जो एक वर्ग मेरे जहन में पहले आते हैं वो है किसान वर्ग। वही किसान जिसकी कच्चे घर की छत से पानी टपकते हैं, लेकिन वो बारिश के लिए दुआ मांगते हैं। जब किसान के खेत में फसलों की जगह में भूख उगती है, और जब जब किसी किसान के खेत में भूख उगने लगती है, तब वो किसान शहर की, शहर में जाके नौकरी करने लगते हैं। ये बात चिंता की नहीं, ये बात चिंतन की है कि जो रास्ता गांव से शहर की ओर रोजगार हेतु जाते हैं, वही रास्ता शहर से गांव के लिए विकास हेतु क्यों नहीं आ सकता है। हमारा देश का विशेष जो वर्ग है वो है युवा। वो युवा जिसकी कंधों पर जिम्मेदारी है राष्ट्र और समाज का सुरक्षा का। लेकिन आज काफ़ी हद तक हमारा युवा ये भ्रष्ट हो चुका है, और जिसके लिए जिम्मेदार है हमारा politicians other than our society and parents.
आज उनमें से कई युवा बोलते हैं, चार बोतल भात का काम मेरा रोज का। ये भारत की भविष्य तबाही करके रखे हैं। आज आप कोई भी सिटी में चले जाओ, कोई भी शहर में जाओ, सरकार ने दारू की दुकान की छुट्टा लाइसेंस दे के रखे हैं। और आप लोग नोटिस किए होंगे इस लॉकडाउन पीरियड में भी there are many states like Punjab, West Bengal, जहां सरकार you know ये दारू का दुकान खोलने की you know they are giving priority so that you know this alcohol shops, wine shops are open beforehand actually. You know, in one side, government is incapable to provide employment. On the other side, pushing the young generation, young generation to get addicted to the alcohol. हम एक ऐसे समाज में रहते हैं जहां शाम को मदर इंडिया सिनेमा देख के, देखने के बाद युवा रात को घर में आके अपनी बीबी को पीटती है। जहां एक युवा सुबह अपनी बहन को कॉलेज छोड़ने जाते हैं और वही युवा कॉलेज की बाहर खाली लड़कियों में नज़र डालते हैं। जहां युवा ने अपनी मोबाइल पर अश्लील तस्वीर रखते हैं, वही युवा अपनी पत्नी को सात इंच घूंघट में छुपा के रखते हैं। जो युवा जहां अपनी माँ की हर बात में ना बोलते हैं, वही युवा उन्हें ना बोलने वाली की मुंह पर एसिड फेंकने की उद्देश्य से घर से निकलते हैं। और यही कारण है आज हमारा भारत महिला असुरक्षित देश की गिनती में चौथी में आती है। ये बहुत शर्म और दुर्भाग्य की बात है। समाज में महिला को आदर्श होने की ज़रूरत नहीं, बल्कि सुरक्षित होने की ज़रूरत है, क्योंकि जो महिला बेलन चलाती है वो महिला कलम भी चला सकती है और ज़रूरत पड़े तो देश की सरकार भी चला लेती है। अब मजबूर को, मजदूर को मजदूरी समझना चाहिए हमें, मजदूर को मजबूर नहीं समझना चाहिए। गरीब को काम दीजिए, गरीब को दान मत दीजिए। यही है देशभक्ति, यही है राष्ट्रधर्म। हमारा राष्ट्र की शिक्षा तब होगा जब एक बच्चा मध्याह्न भोजन के लिए नहीं, ज्ञान अर्जन के लिए सरकारी स्कूल में जाएगा। चाणक्य ने कहा था कि एक राष्ट्र की उदय और अस्त दोनों ही शिक्षक के हाथ में होते हैं और हमारा देश की शिक्षा तब सही होगा जब शिक्षक वेतन के लिए नहीं, बच्चा को ज्ञान दान के लिए विद्यालय जाएगा। जब हमें एक अच्छा इंजीनियर की ज़रूरत हुआ, हमने Indian Institute of Technology IIT निर्माण किया। जब हमें एक अच्छा डॉक्टर की ज़रूरत हुआ, हमने AIIMS All India Institute of Medical Science की निर्माण किया। तो जब हमें सदियों से कई अच्छा राजनेता की ज़रूरत है, तब हमें इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिटिक्स क्यों नहीं खोला आज तक? राजनीति से मुझे परहेज नहीं, लेकिन राज करने की नीति से मुझे ऐतराज है। चुना हुआ उम्मीदवार जनता के लिए राजा नहीं बल्कि सेवक होते हैं, जो जनता की हर समस्या की निधन कर सके। ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात है कि हमारा कई ऐसा राजनेता है जो पहले आंख फोड़ देते हैं और उसके बाद चश्मा दान करते हैं। Without making my speech further longer, I'd like to clarify to all of you that I neither support any political party nor against any political party, but I support the right politician who are honest, knowledgeable, experienced, and capable to do right thing for our country. Jai Hind.